योहन्ना रचित सुसमचार पांच्वा अध्याए इन बातों के पीछे यहुदियों का एग पर्ब हुआ और येश्यू यरुशलेम को गया। यरुशलेम में भेड़ फाटक के पास एक कुंड है जो इब्रानी भाषा में बेथस्ता कहलाता है। पर्मेश्वर के स्वर्ग दूत कुंड में उतर कर पानी को हिलाया करते थे। पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता वह चंगा हो जाता था। चाहे उसकी कोई बिमारी क्यों न हो। वहां एक मनुष्ष था जो अरतीस वर्ष से बिमारी में पढ़ा था। यिश्यू ने उसे पढ़ा हुआ देखकर और जानकर कि वह बहुत दिनों से इस दशा में पढ़ा है। उससे पूछा, क्या तु चंगा होना चाहता है। उस बिमार ने उसको उतर दिया, कि हे प्रभू, मेरे पास कोई मनुष नहीं कि जब पानी हिलाया जाए, तो मुझे कुंड में उतारे, परंतु मेरे पहुचते पहुचते दूसरा मुझ से पहले उतर पढ़ता है। यिशु ने उससे कहा, उठ अपनी खाट उठाकर चल फिर। वह मनुष तुरंत चंगा हो गया, और अपनी खाट उठाकर चलने फिरने लगा। वह सब्द का दिन था, इसलिए यहुदी उससे जो चंगा हुआ था कहने लगे कि आज तो सब्द का दिन है, तुझे खाट उठानी उचित नहीं। उसने उन्हें उतर दिया कि जिसने मुझे चंगा किया, उसी ने मुझ से कहा अपनी खाट उठाकर चल फिर। उन्होंने उससे पूछा, वह कौन मनुष है जिसने तुझ उससे कहा खाट उठाकर चल फिर। परन्तु जो चंगा हो गया था, वह नहीं जानता था कि वह कौन है, क्योंकि उस जगए में भीड होने के कारण इश्यू वहां से हट गया था। इन बातों के बाद वह इश्यू को मंदर में मिला। तब उसने उससे कहा देख, तु तो गया है, फिर से पाप मत करना, ऐसा ना हो कि इससे कोई भारी विपत्ति तुझ पर आपड़े। उस मनुष ने जाकर यहूदियों से कह दिया, कि जिसने मुझे चंगा किया, वह इश्यू है। इस कारण यहूदी इश्यू को सताने लगे, क्योंकि वह ऐसे ऐसे काम सब्द के दिन करता था, इस पर इश्यू ने उनसे कहा, कि मेरा पिता अब तक काम करता है, और मैं भी काम करता हूँ। इस कारण यहूदी और भी अधिको से मार डालने का प्रयत्न करने लगे, कि वह ना केवल सब्द के दिन की विधी को तोड़ता, परंतु परमेश्वर को अपन नहीं कर सकता, केवल वह जो पिता को करते देखता है, क्योंकि जिन जिन कामों को वह करता है, उन्हें पुत्र भी उसी रीती से करता है, क्योंकि पिता पुत्र से प्रीती रखता है, और जो जो काम वह आप करता है, वह सब उसे दिखाता है, और वह इन से भी बड़े काम उ जिन्हें चाहता है, उन्हें जिलाता है, और पिता किसी का न्याई भी नहीं करता, परंतु न्याई करने का सब काम पुत्र को सौप दिया है। परंतु वह मृत्यु के पार होकर जीवन में प्रवेश कर चुका है। मैं तुमसे सच सच कहता हूँ। वह समय आता है, और अब है, जिसमें मृतक परमेश्वर के पुत्र का शब्द सुनेंगे, और जो सुनेंगे वे जियेंगे, क्योंकि जिस रीती से पिता अपने आप में जीवन रखता है, उसी रीती से उसने पुत्र को भी यह अधिकार दिया है, कि अपने आप में जीवन रखे। वरन उसे न्याय करने का भी अधिकार दिया है, इसलिए कि वह मनुष का पुत्र है। इससे अचंभा मत करो, क्योंकि वह समय आता है, कि जितने कब्रों में हैं, उसका शब्द सुनकर निकलेंगे, जिन्होंने भलाई की है, वे जीवन के पुनुरुथान के लिए जी उठेंगे, और जिन्होंने बुराई की है, वे दंड के पुनुरुथान के लिए जी उठेंगे. मैं अपने आप से कुछ नहीं कर सकता, जैसा सुनता हूँ, वैसा न्याय करता हूँ, और मेरा न्याय सच्चा है, क्योंकि मैं अपनी इच्छा से नहीं, परंतु अपने भेजने वाले की इच्छा चाहता हूँ, यदि मैं आप ही अपनी गवाही दूँ, तुम मेरी गवाही स तुमने यहन्ना से पुछवाया और उसने सच्चाई की गवाही दी है, परंतु मैं अपने विश्य में मनुष्य की गवाही नहीं चाहता, तो भी मैं ये बातें इसलिए कहता हूं कि तुम्हें उध्धार मिले, वह तो जलता और चमकता हुआ दीपक था, और तुम्हें जो मैं करता हूं, वे मेरे गवाह हैं कि पिता ने मुझे भेजा है, और पिता जिसने मुझे भेजा है, उसीने मेरी गवाही दी है, तुमने न कभी उसका शब्द सुना, और न उसका रूप देखा है, और उसके वचनों को मन में स्थिर नहीं रखते, क्योंकि जिसे उसने बेजा उसकी प्रतीती नहीं करते, तुम पवित्र शास्तर में ढूडते हो, क्योंकि समस्ते हो कि उसमें अनंत जीवन तुम्हें मिलता है, और यह वही है जो मेरी गवाही देता है, फिर भी तुम जीवन पाने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते, मैं मनुश्यों से आदर नहीं चाहता, परंत मैं तुम्हें जानता हूँ कि तुम में परमेश्वर का प्रेम नहीं, मैं अपने पिता के नाम से आया हूँ और तुम मुझे ग्रहन नहीं करते, यदि कोई और अपने ही नाम से आये, तो उसे ग्रहन कर लोगे, तुम जो एक दूसरे से आदर चाहते ह और वह आदर, जो अद्वैत परमेश्वर की ओर से है, नहीं चाहेते, किस प्रकार विश्वास कर सकते हो, यह ना समझो कि मैं पिता के सामने तुम पर दोश लगाऊंगा, तुम पर दोश लगाने वाला तो है, अर्थात मूसा, जिस पर तुमने भरोसा रखा है, क्योंकि तुम उसकी लिखी हुई बातों की प्रतीती नहीं करते, तुम मेरी बातों की क्योंकर प्रतीती करोगे?